इस कहानी की शुरुआत में हम फीफी नाम की एक छोटी सी लड़की को देखते हैं जो अपने मॉम डैड के साथ बैठी होती है और उसकी मॉम उसे बता रही थी कि अब साइंस ने इतनी तरक्की कह लिए है कि वो हमें चांद और पिर्थ्वी की बीच की दूरी भी बता सकती है इस पर फीफी के डैड उस से पूछ थे हैं कि क्या मैं तुम्हें चान के साइंस के बारे में और बता हूँ इस पर फिफी अपने डैड को साफ साफ मना कर देती है क्योंकि वो अपनी मॉम से चांद से जोड़ी कहानिया सुनना चाती थी उसकी मॉम से मॉन गॉड़ेस की कहानी शुनाती है कि किस परकार हजार साल पहले मॉन गॉड़ेस पिर्थवी पर ही रहा करती थी और वो एक यूदधा से प्यार करती थी लेकिन एक दिन गॉड़ेश ने एक ऐसा मैजिकल सीरम पी लिया जिससे वो अमर हो गई और अमर होने के बाद चांद पर खीजी चली गई लेकिन वो यूद्धा जिससे वो प्यार करती थी वो पिर्थवी परी रह गया और समय के साथ मारा गया क्योंकि वो अमर नहीं था चांद पर मून गॉड़ेश अभी भी मौजूद है और वो उस यूद्धा का इंतजार कर रही है जिससे वो प्यार करती थी चांद पर मून गॉड़ेश के साथ उनका रैबिट भी रहता है जो उसे कमपनी देता है और मून गॉड़ेश अपने रैबिट से भी बहुत प्यार करती है अपनी मौम से ये कहानी शुनने के बाद फिफी अपने डैड से पूछती है कि क्या मौम जो कहानी शुना रही है वो सच है इस पर फिफी के डैड उसे बताते हैं कि अगर तुम्हारे मौम तुम्हें बता रही है तो वो सच ही होगा अगले सीन में हम फिफी को एक श्टिक पर रैबिट टॉय बांद कर उसके साथ खेलते हुए देखते हैं और यहां पर हमें पता चलता है कि फिफी के मौम डैड मिलकर मौन केक की एक छोटी सी सौप चलाते हैं और उनके सौप के केक पूरे टाउन में फेमस थे फिफी की मौम उससे पूछती है कि क्या तुम मौन केक बनाने में मेरी मदद करोगी इस पर वो राजी हो जाती और मौन केक बनाने में अपने पैरेंट्स की मदद करने लगती है और समय के साथ वो काफी बड़ी भी हो गई थी वो हमेशा मौन केक बनाने में अपने पैरेंट्स की मदद क्या करती थी और उनके साथ मिलकर टाउन में मून के एक सेल करती थी और लोगों को भी उनका मून के एक बहुत पसंद आता था लेकिन एक दिन अचानक से फीफी की मॉम की तबियत खराब होना शुरू हो गई और जल्दी उनकी देथ हो जाती है फीफी की मॉम ने मरने से पहले उसे एक रैबिट गिफ्ट किया था जिसे फीफी हर समय अपने साथ रखती थी अब धीरे धीरे चार साल बीद गए और हम फीफी को अपनी मॉम की तस्वीर के सामने उनसे मून के एक सेयर करते हुए देखते हैं क्योंकि फीफी आज भी अपनी मॉम को काफी जादा मिश किया करती है अब वो अपने डैड के साथ ही टाउन में मून के एक सेल किया करती थी और साथ ही साइकल से मून के एक डिलीवर भी किया करती थी लोग खुसी से फीफी के मून के खरीदते थे और अब फीफी अपने डैड के साथ रहना सीख गई थी एक दिन जब वो मून के एक डिलिवर करके घर वापस आती है तो अपने डैड के साथ उनकी फ्रेंड को देखती है और वहाँ फीफी के डैड की फ्रेंड का बेटा भी वहाँ पर आया हुआ था वो समझ जाती है कि उसके डैड अपनी फ्रेंड से साधी करना चाते है लेकिन फीफी को अपने डैड की फ्रेंड और उनका बेटा भी पसंद नहीं आता और अब जब वो अपने डैड के साथ मिलकर मून फेस्टिवल के लिए घर को सजा रही होती है तो उसके डैड उसे बताते हैं कि उसे उनकी फ्रेंड से बात करनी चाहिए क्योंकि आंटी काफी अच्छी है लेकिन वो अपने डैड की फ्रेंड से बात करनी से साफ साफ मना कर देती है क्योंकि उसे अपने डैड की फ्रेंड और उनका बेटा बिल्कुल भी पसंद नहीं था और वो नहीं चाहती थी कि उसके डैड अपनी फ्रेंड से शादी करे अब इससे पहले कि फीफी के डैड उसे फ्रेंड से बात कराने के लिए राजी करते वहाँ पर उनकी फ्रेंड आ जाती है जो फीफी के लिए उसका फेवरिट क्रैब्स लाई थी क्योंकि उसे क्रैब्स खाना बहुत पसंद था दरसल उसके डैड की फ्रेंड किसी तरह फीफी को अपने करीब लाना चाहती थी ताकि फीफी उनके साथ फ्रेंक हो सके लगते हैं लेकिन उसी दोरान जब फीफी अपने डैड को उनकी फ्रेंड चे हसस कर बाते करते हुए देखती है तो उसे ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता क्योंकि अब उसके डैड की फ्रेंड उसकी मॉम की जगे ले रही थी फीफी को अपनी तरप देखता देखकर उसके डैड की फ्रेंड उससे पूछ ती है कि तुमारे डैड ने बताया है कि तुम आज भी मून गौड़िस की कहानियों पर विश्वास करती हो दरसल सभी को पता था कि Moon Goddess की कहानिया सिर्फ एक कहानी है लेकिन फीफी को आज भी Moon Goddess की कहानी पर पूरा विश्वास था और वो आज भी सभी को समझानी की कोसिस करती थी कि Moon Goddess की कहानिया सच है अब फीफी अपने डैड से पूछती है क्या आपको भी लगता है कि मून गॉडिस की कहानिया जूटी है उसकी बाते सुनकर उसके डैड सभी के सामने कुछ भी नहीं बोल पाते जिससे फीफी काफी दुखी होती है क्योंकि इसका मतलब था कि उसके डैड को भी मून गॉड इसकी कहानियों पर विश्वाश नहीं है वो गुस्सा होकर वहाँ से अपने कमरे की तरफ चली जाती है तो वो अपने रैबिट के पीछे जाती है और तालाब के किनारे पहुंच जाती है चांदी रात में उसे आसमान में चांद नजराता है और उसे लगता है कि जरूर उसके डैड मून गॉड इसकी कहानियों पर विश्वाश ना करने की वज़े से उसकी मौम को भूलते जा रहे हैं और अगर सायद वो किसी तरह अपने डैड को मून गॉड इसकी कहानी पर विश्वाश दिला दे तो वो अपनी फ्रेंड से साधी नहीं करेंगे और सब कुछ पहले की तरह ठीक हो जाएगा लेकिन फीफी को अपने डैड को मून गॉड़िस की कहानी पर विश्वास दिलाने के लिए सबसे पहले खुद मून पर जाना होगा जो अभी के लिए impossible था क्योंकि मून पृत्वी से लाखो किलो मीटर दूर था लेकिन वो इतनी आसानी शेहार मानने वाली नहीं थी इसलिए वो चांद तक जाने के लिए रॉकेट बनाने का फैसला करती है और वो अपने इस मिसन में पूरी तरह से जुट जाती है वो अलग अलग तरे के रॉकेट का मॉडल बना कर एक्सपरिमेंट करती है और साथ ही रॉकेट बनाने के लिए उनलाइन बहुत सारा सामान भी मंगाती है जिसे देखकर किसी को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो करना क्या चाह रही है लेकिन काफी दिनों के लगातार मेहनत और बहुत सारे रॉकेट प्रोजेक्ट फेल होने के बाद रॉकेट काफी दीरे दीरे आगे बढ़ रहा था लेकिन जल्दी वो स्पीड पगड़ने लगती है और हावा में उड़ने लगती है वो अपने रैबिट के साथ काफी तेजी से चांद की तरह बढ़ रही थी जिससे वो काफी जादा खुज थी लेकिन अगले ही पल उसके रॉकेट का फ्यूल खत्म हो जाता और वो अपने रॉकेट के साथ तेजी से नीचे गिनने लगती है और उसी दोरान उसके रॉकेट में छुपे हुए अपने डैड के फ्रेंड के बेटे के बारे में पता चल जाता है जिसे रॉकेट में देखकर वो पूरी तरह से हैरान थी लेकिन अब इससे पहले कि वो दोनों रॉकेट के साथ नीचे धरती पर गिरते चांद से आती हुई एक रॉष्णी उनके रॉकेट के ऊपर पढ़ती है जिसके बाद उनका रॉकेट उस मैजिकल रॉष्णी में अपने आप ही चांद की तरह बढ़ने लगता है चांद के पास पहुँचने के बाद अचानक से कुछ मैजिकल जीव उनके रॉकेट के साथ खेलने लगते हैं लेकिन फाइनली किसी तरह उनका रॉकेट चांद पर लैंड हो जाता है जिससे फीफी काफी खुश थी अब वो मैजिकल क्रियेचर उन दोनों को अपने साथ उड़ा कर मून गॉड़िस के किंगडम में ले आते हैं जो की देखने में काफी जादा खुब सूरत था और बिल्कुल बीच में मून गॉड़िस का प्यारा सा पैलेस बना हुआ था अब फीफी से मिलने के लिए मून किंगडम के मैजिकल मून केक आते हैं जो फीफी से बात भी कर सकते थे मून केक्स मून किंगडम में फीफी का स्वागत करते हैं और फिर इसके बाद वो दोनों को अपने साथ उजगे पर ले जाते हैं पर Moon Goddess खुशी से गाना गा रही थी Moon Goddess के पार्टी में जाकर वो दोनों खुव इंजॉय करते हैं और गाना खत्म होते ही फीफी Moon Goddess के गले से लग जाती है Moon Goddess से मिलकर वो बहुत खुश थी और वो Moon Goddess को अपने साथ एक सेलफी लेने को कहती है ताकि वापस जाने के बाद वो उस तस्वीर को अपने डैड को दिखा कर ये साबित कर सकी कि Moon Goddess सच में होती है उसके कहने पर Moon Goddess फीफी के साथ एक सेलफी ले लीती है लेकिन वो उस तस्वीर को फीफी को देने के बदले अपने लिए लाए गए गिफ्ट की मांग करती है अब क्योंकि फीफी Moon Goddess के लिए कोई गिफ्ट लाई नहीं थी इसलिए वो Moon Kingdom के मैजिकल चिकन के साथ Moon Goddess के लिए एक प्यारासा गिफ्ट ढूनने निकल परती है और वो लड़का फीफी के रैबिट के साथ Moon Goddess के पैलिस में ही रहता है फीफी के वहाँ से जाने के बाद वो लड़का सोचता है कि क्यो ना वो Moon Goddess के पास से फीफी के साथ सेलफी वाली तस्वीर चुरा ले और वो ऐसा करने की कोसिस भी करता है लेकिन इस दोरान वो एक जगे पर कैद हो जाता और वहीं पर फस कर रह जाता है Moon Goddess इस बात को लेकर काफी जादा परेशान थी कि वो उस योद्धा से दुबारा कभी नहीं मिल पाएगी जिससे वो प्यार करती थी अगले सीन में हम फीफी को देखते हैं जो Moon Kingdom के Magical Chicken के साथ Moon Goddess के लिए एक प्यारसा गिफ्ट होने के लिए जा रही थी लेकिन उसी दोरान आसमान से अचानक से टूटे हुए तारों की बारिश होने लगती है लेकिन वो किसी तरह इन सबसे बज़ते हुए Moon के दूसरे साइड अपने क्रैस हुए रॉकेट के पास पहुँचती है अब उसे अपने टूटे हुए रॉकेट सिप में Moon Goddess का वो ट्वाई दिखाई दिता है जो फीफी की मॉम ने उसे दिया था वो उस डॉल को Moon Goddess को गिफ्ट के तोर पर देने का फैसला करती है लेकिन अगले ही पल Moon Kingdom के Magical Chicken फीफी से वो डॉल छीन लेते हैं और वो फीफी को अकेला ही वहाँ पर छोड़ कर चले जाते हैं अब फीफी वहाँ पर बिल्कुल अकेली थी वहीं दूसरी तरफ Moon Goddess के Kingdom में हम फीफी के Rabbit को देखते हैं जो Moon Goddess के Rabbit को एक Magical Serum बनाते हुए देख रहा था इसके बाद हम वापस से फीफी को देखते हैं जिसे गोबी नाम का एक Magical Dog मिलता है और वो दोनों जल्दी अच्छे दोस्त बन जाते हैं फीफी गोबी की मदद से Moon Kingdom के Giant और Magical Frog पर बैट कर उन चिकन का पीछा करती है जो उससे Moon Goddess का डॉल चीन कर भागे थे और जल्दी वो उन तक पहुँच भी जाती है और किसी तरह काफी मुस्किलों का सामना करने के बाद उसने Moon Goddess की डॉल हासिल करने में कामया भी पा ली थी लेकिन वो Magical Chicken भी इतना असानी शेहार मानने वाले नहीं थे इसलिए वो लगातार फीफी से डॉल हासिल करने की कोसिस कर रहे थे जिसके दोरान वो डॉल पूरी तरह से डिश्टॉय हो जाती है फीफी ये देखकर बहुत दुखी होती है क्योंकि सिर्फ डॉल की मदद से ही वो Moon Goddess को खुस करके उससे अपनी सेलफी वाली तस्वीर हासिल कर सकती थी और अपने डैड को ये विश्वास दिला सकती थी कि Moon Goddess सच में है वो दुखी होकर अपने साथ लाई Moon Cake खाने लगती है और इसी दोरान उसे Moon Cake के अंदर से एक टूटे हुए लॉकेट का हिस्सा मिलता है जो Moon के सेपका था लॉकेट के टूटे हुए उस हिस्से को देखकर वो समझ जाती है कि यही वो गिफ्ट है जिसके बारे में Moon Goddess उससे बात कर रही थी और फिर इसके बाद वो गोबी के साथ Moon Goddess के पैलस की तरफ उन्हें वो लॉकेट का हिस्सा देने के लिए निकल परती है पैलस में पहुँचकर फीफी जब Moon Goddess को लॉकेट का वो टूटा हुए हिस्सा देती है तो Moon Goddess बहुत खुस होती है क्योंकि उस लॉकेट का एक हिस्सा पहले से ही Moon Goddess के पास मौजूद था और उन्हें उसके तूटे हुए हिस्से की तालास थी Moon Goddess उस लॉकेट के दोनों हिस्सों को आपस में मिलाने के बाद उसके उपर अपने पैट रैबिट के दौरा बनाएगे Magical Serum को डालती है और अपने प्यार उस युद्धा को वापस से पाने का विस्स मांगती है और अब देखते ही देखते वहाँ पर चारो तरफ बदलाव होना सुरू हो जाता है और Moon Goddess के चारो तरफ लंबे लंबे पेल उगाते हैं और वो इस समय किसी Magical Forest में मौजूद थी और कुछ समय के बाद Moon Goddess का प्यार वो युद्धा भी वहाँ पर आ जाता है जिसे देखकर Moon Goddess बहुत खुस होती है और उसे गली से लगा लीती है लेकिन वो युद्धा नहीं बलकि उसकी Soul थी क्योंकि युद्धा की मौत तो सालों पहले ही हो चुकी थी क्योंकि वो Moon Goddess की तरह Immortal नहीं था युद्धा की Soul Moon Goddess को बताती है कि अब मैं कभी वापश नहीं आ पाऊंगा इसलिए तुम मुझे भूल कर लाइफ में आगे बढ़ो इसके बाद उस युद्धा की Soul वहाँ से चली जाती है Moon Goddess ये जानकर बहुत दुखी होती है जिसकी वज़े से चारो तरफ अंधीरा चाना सुरू हो जाता है क्योंकि Moon Kingdom पूरी तरह से ही Moon Goddess के Magical Power से बना था वापस जाए क्योंकि उसके दोस्त और उसके डैड उससे बहुत प्यार करते हैं दिवार के उस पार से वो छोटा लड़का ये सब देख रहा था और अब उसे काफी चिंता होने लगी थी क्योंकि बाहर से उसे लग रहा था कि फीफी अंदर फस गई है इसलिए वो दिवार को तोड़कर अंदर आ जाता है और फीफी को वापस चलने को कहता है वापस जाने से पहले फीफी मून गॉड़िस को बताती है कि आप जिससे प्यार करती थी वो भले ही चला गया हो लेकिन किंगडम के सारे जीव आपसे बहुत प्यार करते हैं क्यूंकि आप काफी जादा खूपशूरत हो अब एक इक करके मून किंडम के सारे मैजिकल जीव मून गॉड़िस के गले से लग जाते हैं जिससे मून गॉड़िस को काफी अच्छा लगता है और उनके खुस होते ही मून किंगडम में वापस से रोशनी आ जाती है और सारे जीव बहुत खुश थे अब मून गॉड़ेस फीफी को अपने साथ सेलफी वाली वो तस्वीर दे देती है जिसके बाद फीफी अपने रैबिट को मून पर ही छोडने का फैसला करती है क्यूंक इससे वो बिल्कुल भी दुखी नहीं होती और तस्वीर को जल जाने देती है क्यूंकि उसने चीजों को एकसेप्ट करना सीख लिया था और अब वो किसी के लिए कोई चीज साबित नहीं करना चाती थी अर्थ पर वापस आने के बाद वो उस चोटे लड़के को लेकर बैठी होती है तो एक सारस फीफी के पास आता है और अगले ही पल वो अपने जुन्ड के साथ आसमान में चांद की तरफ उड़ जाता है सारस को देखकर उसे लगता है कि सायद मून गौड़ेस उससे मिलने के लिए पिर्थवी पर आई थी और इसे के साथ ये मूवी यही पर खात्म होती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाले